नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Vishwamitra Online Education में। आज का जो हमारा वीडियो है वो है समाजशास्त्र वस्तुनिष्ठ प्रश्न भाग 22, समाजशास्त्र के विचारकों का योगदान भाग 3। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। गांधी जी का विश्वास था सत्य पर, असत्य पर, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए सत्य पर। गांधी जी का विश्वास सत्य पर था। व्यक्तिगत जीवन संगठन के लिए अहिंसा होती है सिद्धांत, पद्धति, अवधारणा या ब्रह्मास्त्र। व्यक्तिगत जीवन संगठन के लिए अहिंसा है, तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी ब्रह्मास्त्र। व्यक्तिगत जीवन संगठन के लिए अहिंसा ब्रह्मास्त्र है। अहिंसा एक सामाजिक है, सत्य, मूल्य, धर्म या आदर्श। तो अहिंसा एक सामाजिक धर्म है। इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी धर्म। मानव विकास के उपागम में ज्ञान, कर्म और भक्ति सम्मिलित है, निम्न में से किसने कहा है? तिलक, गोखले, महात्मा गांधी या इनमें से कोई नहीं। मानव विकास के उपागम में ज्ञान, कर्म और भक्ति सम्मिलित है, निम्न में से किसने कहा है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी महात्मा गांधी। सत्य का एक तत्व अहिंसा है, सत्य का एक तत्व अहिंसा है, किसने कहा है? तिलक, गोखले, महात्मा गांधी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी महात्मा गांधी। अहिंसा किस प्रकार का व्यवहार है? सकारात्मक, नकारात्मक, निषेधात्मक या इनमें से कोई नहीं। अहिंसा किस प्रकार का व्यवहार है? सकारात्मक, नकारात्मक, निषेधात्मक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए सकारात्मक। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। गांधी जी ने पूंजीपतियों को समाज का क्या बताया है? संरक्षक, चिंतक, सुधारक या शोषक। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए संरक्षक। गांधी जी ने किसकी शिक्षा का प्रयोग किया था? गांधी जी ने किसकी शिक्षा का प्रयोग किया था? रामायण, ईशोपनिषद, पुराण या स्मृति। तो इसका जो सही आंसर है वो है option B Ishopanishad. Option B इसका सही आंसर होगा। नव वेदांत क्रांति के सबसे योग्य प्रतिनिधि कौन थे? नव वेदांत क्रांति के सबसे योग्य प्रतिनिधि कौन थे? रामकृष्ण, विवेकानंद, अरविंद या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी अरविंद। नव वेदांत क्रांति के सबसे योग्य प्रतिनिधि अरविंद थे। श्री अरविंद घोष किस कॉलेज के प्राचार्य थे? शांति निकेतन, होलकर, बड़ौदा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी बड़ौदा। श्री अरविंद घोष बड़ौदा कॉलेज के प्राचार्य थे। एसेज ऑफ गीता के लेखक हैं रामकृष्ण, विवेकानंद, गांधी जी या अरविंद घोष। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी अरविंद घोष।
निम्न में से कौन वंदे मातरम समाचार पत्र के संपादक रहे हैं? निम्न में से कौन वंदे मातरम समाचार पत्र के संपादक रहे हैं? तिलक, गोखले, गांधी जी, अरविंद घोष। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, अरविंद घोष, जो वंदे मातरम समाचार पत्र के संपादक भी रहे हैं। निम्न में से किस विचारक के सिद्धांत को अरविंद ने स्वीकार किया था? निम्न में से किस विचारक के सिद्धांत को अरविंद ने स्वीकार किया था? अगस्त काम्टे, लामप्रेस्ट, गांधी जी या तिलक? तो इसका जो सही आंसर है वो है option B, Lamprecht. Option B इसका सही आंसर होगा। अरविंद की विश्व संघ की अवधारणा कौन सी एकता है? भौतिक, मनोवैज्ञानिक, सामाजिक या इनमें से कोई नहीं। अरविंद की विश्व संघ की अवधारणा कौन सी एकता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, मनोवैज्ञानिक। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। भारत में सामाजिक परिस्थिति विज्ञान के अगुवा माने जाते हैं। भारत में सामाजिक परिस्थिति विज्ञान के अगुवा माने जाते हैं राधा कमल मुखर्जी, विवेकानंद, डॉक्टर घुरिये या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, राधा कमल मुखर्जी, जो भारत में सामाजिक परिस्थिति विज्ञान के अगुवा माने जाते हैं। राधा कमल मुखर्जी किस कॉलेज में व्याख्याता रहे? Sarojini college, Holkar college, Krishnanath college या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है option C, Krishnanath college. Radha Kamal Mukherjee Krishnanath college में व्याख्याता रहे हैं। राधा कमल मुखर्जी द्वारा रचित पुस्तकों की संख्या है तिरतालीस, छियालीस, तिरपन या छप्पन। राधा कमल मुखर्जी द्वारा रचित पुस्तकों की संख्या कितनी है? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, तिरपन। राधा कमल मुखर्जी किस सरकार के आर्थिक सलाहकार थे? लखनऊ, ग्वालियर, कलकत्ता या भोपाल? राधा कमल मुखर्जी किस सरकार के आर्थिक सलाहकार थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, ग्वालियर। राधा कमल मुखर्जी ने मूल्यों के कितने आयाम बताए हैं? राधा कमल मुखर्जी ने मूल्यों के कितने आयाम बताए हैं? एक, दो, तीन या चार? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, तीन। तीन आयाम बताए हैं। सामाजिक मूल्यों के अध्ययन के साथ किसका नाम जुड़ा है? सामाजिक मूल्यों के अध्ययन के साथ किसका नाम जुड़ा हुआ है? Radha Kamal Mukherjee, G S Ghurye, S C Dubey या एन के बोस। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन है राधा कमल मुखर्जी। निम्न में से किसने अर्थशास्त्र का संस्थानात्मक सिद्धांत प्रतिपादित किया है? Radha Kamal Mukherjee, G S Ghurye, S C Dubey या एन के बोस। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन है राधा कमल मुखर्जी, जिन्होंने अर्थशास्त्र का संस्थात्मक सिद्धांत प्रतिपादित किया है। निम्न में से कौन लखनऊ विश्वविद्यालय के अर्थशास्त्र एवं समाजशास्त्र के प्राध्यापक तथा कुलपति रहे हैं? Radha Kamal Mukherjee, G S Ghurye, S C Dubey या एन के बोस। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए राधा कमल मुखर्जी।
निम्न में से किसके अनुसार मूल्य समाज द्वारा मान्यता प्राप्त इच्छाएं तथा लक्ष्य हैं जिनका अंतरीकरण सामाजिकरण की प्रक्रिया के माध्यम से होता है? Radha Kamal Mukherjee, G S Ghurye, S C Dubey या एन के बोस। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, राधा कमल मुखर्जी। निम्न में से मूल्यों के समाजशास्त्र के जनक कौन है? निम्न में से मूल्यों के समाजशास्त्र के जनक कौन है? Radha Kamal Mukherjee, G S Ghurye, S C Dubey या एन के बोस। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, राधा कमल मुखर्जी, जिन्हें मूल्यों के समाजशास्त्र के जनक के रूप में जाना जाता है। निम्न में से भारत में क्षेत्रीय आयामों के बारे में व्यापक रूप से किसने लिखा? निम्न में से भारत में क्षेत्रीय आयामों के बारे में व्यापक रूप से किसने लिखा? तो इसका जो सही आंसर है वो भी है ऑप्शन ए, राधा कमल मुखर्जी। पुस्तक द डायमेंशन ऑफ वैल्यूज उन्नीस के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक जो हैं वो भी हैं राधा कमल मुखर्जी। पुस्तक द डायमेंशन ऑफ वैल्यूज के लेखक हैं जो उन्नीस में लिखी गई थी, राधा कमल मुखर्जी। एम एन श्रीनिवास पर निम्न में से किस समाजशास्त्री का प्रभाव पड़ा? राधा कमल मुखर्जी, एस घुरिये, इरावती कर्वे या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है जी एस घुरिये। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। निम्न में से पुस्तक the Cougars of South India के लेखक हैं राधा कमल मुखर्जी, जी एस घुरिये, इरावती कर्वे या एम एन श्रीनिवास। तो इसका जो सही आंसर है वो है option D, M N Srinivas. पुस्तक the Cougars of South India के लेखक हैं एम एन श्रीनिवास। पुस्तक social change in modern India के लेखक कौन हैं? राधा कमल मुखर्जी, जी एस घुरिये, इरावती कर्वे या एम एन श्रीनिवास। तो इसका जो सही आंसर है वो भी है option D, M N Srinivas, जिन्होंने social change in modern India लिखी है। निम्न में से मैसूर की कन्नड़ जनजाति में विवाह तथा परिवार किसका शोध प्रबंध है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा M N Srinivas. Option D इसका सही आंसर है। निम्न में से कौन संस्कृतिकरण के जनक कहलाते हैं? राधा कमल मुखर्जी, जी एस घुरिये, इरावती कर्वे या एम एन श्रीनिवास। तो एम एन श्रीनिवास हैं जो संस्कृतिकरण के जनक कहलाते हैं। निम्न में से किस अवधारणा में से एम एन श्रीनिवास ने जाति में गतिशीलता को सामाजिक एवं सांस्कृतिक परिवर्तन की प्रक्रिया की तरह समझाया है? निम्न में से किस अवधारणा से एम एन श्रीनिवास ने जाति में गतिशीलता को सामाजिक तथा सांस्कृतिक परिवर्तन की प्रक्रिया की तरह समझाया है? संस्कृतिकरण, निरपेक्षवादीकरण, पाश्चात्यकरण या आधुनिकीकरण। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, संस्कृतिकरण। किसकी राय में भारतीय गांवों में आत्मनिर्भरता एक मिथक है? राधा कमल मुखर्जी, जी एस घुरिये, इरावती कर्वे या एम एन श्रीनिवास। तो किसकी राय में भारतीय गांवों में आत्मनिर्भरता एक मिथक है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option D, M N Srinivas.
निम्न में से किसने पुस्तक दृश्य और क्षेत्र दृश्य में विभेदीकरण किया है? निम्न में से किसने पुस्तक दृश्य और क्षेत्र दृश्य में विभेदीकरण किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है option D M N Srinivas, जिन्होंने पुस्तक दृश्य और क्षेत्र दृश्य में विभेदीकरण किया है। संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी है? निम्न में से संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी है? तो इसका भी जो सही आंसर है वो है option D M N Srinivas, जिन्होंने संस्कृतिकरण की अवधारणा दी है। संस्कृतिकरण की प्रक्रिया में गतिशीलता स्पष्ट होती है, सामाजिक, जाति, आर्थिक या इनमें से कोई नहीं। संस्कृतिकरण की प्रक्रिया में गतिशीलता स्पष्ट होती है, सामाजिक, जाति, आर्थिक या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, जाति। सामाजिक अवस्था में परिवर्तन के स्रोत के कितने प्रकार हैं? सामाजिक अवस्था में परिवर्तन के स्रोत के कितने प्रकार हैं? एक, दो, तीन या चार। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, दो। सामाजिक अवस्था में परिवर्तन के दो स्रोत के दो प्रकार हैं। एम एन श्रीनिवास के पीएचडी का विषय था भील जाति विवाह, कुर्ग जाति विवाह, उपरोक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, कुर्ग जाति विवाह। पश्चिमीकरण किस प्रकार का प्रारूप है? निश्चित, अनिश्चित, सरल या कठिन। पश्चिमीकरण किस प्रकार का प्रारूप है? निश्चित, अनिश्चित, सरल या कठिन। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, अनिश्चित। पश्चिमीकरण अनिश्चित प्रकार का प्रारूप है। निम्न में से किसने राजविहीन समाज शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया? Emile Durkheim, Karl Marx, Paul Bohannan या वेबलेन। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, पॉल बोहानन, जिन्होंने राज्यविहीन समाज का सर्वप्रथम प्रयोग किया है। निम्न में से कौन सामाजिक परिवर्तन के तकनीकी निर्धारणवाद में विश्वास करता है? निम्न में से कौन सामाजिक परिवर्तन के तकनीकी निर्धारणवाद में विश्वास करता है? Emile Durkheim, Karl Marx, Max Weber या वेबलेन। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी, वेबलेन। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें तथा साथ ही नोटिफिकेशन बेल पे भी क्लिक करें ताकि जैसे ही हम कोई सा नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद।